जै मातादी दोस्तों, फर्ल बेस्ट मैजिक में आपका हर्दिक स्वागत है, कैसे हैं आप सब? ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जै मातादी जरूर लिखें। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे नौरातरी के पहले दिन की पूजा विदी के बारे में। आपको बता दें कि नौरातरी के पहले दिन कलस स्थापना के साथ साथ मादुरुगा के प्रथम सरूप मासेल पुत्री की पूजा की जाती है। तो आज हम आपको मास मासेल पुत्री की पूजा करते समय आपको किस रंग के कपड़े पहनने चाहिए, कौन सा फूल मातासेल पुत्री को बेहदी प्री है, साथ ही आपको बताऊंगी कि मासेल पुत्री का प्रीय भोग क्या है, और मासेल पुत्री को प्रशन्य करने के लिए आपको किस मंतर का जा करना चाहिए साथ ही मासेल पुत्री की कथा भी सुनाऊंगी इसके लावा नौरात्री के प्रथम दिन किये जाने वाला एक इच्छा पूर्ती उपाएं भी बताऊंगी जिसे करके आप अपनी मनुकामना को पूरा कर सकते हैं दोस्तों नौरात्री के पहले दिन मदुरुगा के पहले सरूप यानि मासेल पुत्री की पूजा की जाती है मासेल पुत्री को इसने करोणा और ममता का सरूप माना जाता है मासेल पुत्री की विधी विधान से पूजा अर्चना करने से मनुवांचित फल की प्राप्ती होती है और जीवन के सभी संक्टों से मुक्ती मिलत आपको बता दें कि मासेल पुत्री हिमाले की पुत्री है इसी वज़े से मा के इस स्वरूप को सेल पुत्री कहा जाता है माता सेल पुत्री का सभाव बेहदी सांत और सरल है माता के एक हाथ में तृसूल और दूसरे हाथ में कमल सोभा दे रहा है और मा व्रसब की सवारी करती हैं इसी लिए मासैल पुत्री का एक नाम व्रसा रूना भी है दोस्तों मासैल पुत्री समस्त वन्य जिव जन्तों की रच्छक भी हैं माता सैल पुत्री ने घोर तपस्या करके ही भगवान सिव को प्रशन्य किया था सैल पुत्री के आधिन वे समस्त भक्त गड़ाते हैं जो सुयोग, साधना, तप और अनुस्ठान के लिए परवत राज हिमाले की सरन लेते हैं, मा अपने भक्तों की हमेशा मनुकामना पूरी करती हैं, और साधक का मूला धार चक्र जागरत होने में मातासैल पुत्री सहयता करती हैं, आपको बता दें कि मातासैल पुत्री की पूजा करने से कुवारी कन्याओ को सुयोग वर की प्राप्ती होती है, और घर में धन्य धान की कमी नहीं होती, माता के इस स्वरूप को जीवन में इस्थिरता और दरनता का प्रतीक माना जाता है, मासैल पुत्री की पूजा करके विभिन सिध्यों की भी प्राप्ती होती है, दोस मासैल पुत्री का ध्यान करें और व्रत का संकल्प लें और बात करें मा के प्रियरंग की तो मासैल पुत्री का प्रियरंग पीला है तो भक्त को इस दिन पीले रंग के वस्त्र पहन कर मासैल पुत्री की पूजा करने चाहिए मासैल पुत्री की पूजा करने के लिए आप सर्वर्थम एक लकड़ी की चौकी ले लें और उस पर लाल रंग का वस्तर बिछा लें उसके उपर स्वास्ती कच्चिन बना कर मासैल पुत्री की प्रतिमा इस्थापित कर दें या इसके लावा आप केसर से संग लिख सकते हैं संग भी मासैल पुत्री का स्वरूब माना जाता है दोस्तों यदि आप के पास मासैल पुत्री की प्रतिमा अलग से नहीं है तो आप मादुर्गा की प्रतिमा ही इस्थापित कर दें और मासैल पुत्री का ध्यान करते हुए मादुर्गा की ही विद्वत पूजा करें आप माता को रोली कुमकुम अच्छा तर्पित करें और मासैल पुत्री को प्रसन्य करने के लिए आप सफेद कनेर के पुस्प या फिर लाल गुडहल के फूल का प्रयोग कर सकते हैं और बात करें मासैल पुत्री के प्रिय भोग की तो मा को इस दिन गाय के घी का भोग लगाना चाहिए या फिर आप सफेद रंग की मिठाई का भी भोग लगा सकते हैं दोस्तों धूब दीब जलाएं इसके बाद मासैल पुत्री के मंत्रों का जाब करें आप ओम संग सैल पुत्री देव्य नमा का जाब कर सकते हैं या इसके लावा आप मासैल पुत्री के मंत्र ओम एंग ख्रीम क्लीम सेल पुत्रे नमा इस मंतर का भी जाब कर सकते हैं या इसके लवा एक मंतर और है आप या देवी सर्व भूतेसु मा सेल पुत्री रूपे अनसिता नमस्तस्य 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 नमो नमा इस मंतर का जाब भी कर सकते हैं आप मंत्रों का जाब कम से कम 108 बार जरूर करें। दोस्तों, जितनी ही स्रद्धा और भक्ती के साथ आप मा का जाब करेंगे, मा उतनी ही जल्दी प्रसन होकर आप की मनुकामना को पूर्ण अवस्य करेंगी। दोस्तों मंत्रों को पूर्ण करने के बाद आप मासैल पुत्री की कथा जरूर सुनें और दुर्गा चालीसा, दुर्गा कवच या दुर्गा सब्तसती का पाट भी अवस्य करें। अब मा के समक्ष अपनी मनुकामना को अवस्य बोलें। अब आप आरती करके विद्वत जो इस प्रकार है दोस्तों, पूर्व जनम में मासैल पुत्री, राजा दक्च की पुत्री और भगवान सिव की पतनी थी तब इनका नाम सती था एन बार प्रजापती दच्छ ने बहुत ही विसाल यग का आयोजन किया उन्होंने सभी राजा, महराजा वा देवी देवताओं को निमंत्र दिया लेकिन भगवान सिव का ओघण रूप होने के कारण उन्हें निमंत्र नहीं दिया जब देवी सती को अपने पिता के द्वारा विसाल यग के आयोजन के बारे में पता चला तो उनका मन उस यग में जाने के लिए व्याकुल होने लगा तब उन्होंने भगवान सिव को अपनी इक्चा की अनभूती कराई इस पर भगवान सिव ने कहा कि किसी कारण से रूस्ट होकर तुम्हारे पिता ने हमें अमंत्रित नहीं किया है इसलिए तुम्हारा वहाँ जाना कदाचित उचित नहीं होगा लेकिन देवी सती ने भगवान सिव की बात पर विचार नहीं किया और अपने पिता के यहां जाने का आग रह गिया तब भगवान सिव ने उनके बार-बार आग्रह पर वहां जाने की अनुमति दे दी जब सती वहां पहुँची तो उन्होंने देखा कि उनका कोई भी परिजन उनसे प्रेम पूर्वग बात नहीं कर रहा है अपने परिजनों के इस वेवार को देखकर देवी सती को बहुत ही दुख हुआ और तब उन्हें इस बात का आभास हुआ कि भगवान सिव की बात ना मान कर उनसे बहुत बड़ी गलती हुई है वे अपने पती भगवान सिव के इस अपमान को सहिन ना कर सकी और उन्होंने ततकाल उसी यग की योगागनी द्वारा अपने सरीर को भश्म कर दिया जैसे ही भगवान भोले नाथ को इस बात की जानकारी हुई तो वे बहुत ही दुखी हुए इसके बाद दुखी भगवान सिव क्रोध से आग बबूला होते हुए राजा दक्च के यहां गए और तुरंत ही उस यग को धस्त कर दिया इसके बाद ही देवी सती ने परवत राज हिमाले की पुत्री के रूब में पुनहा जन्म लिया और देवी सेल पुत्री के नाम से जानी गई तो बोलू मा सेल पुत्री कीजए चलिए जानते हैं नौरात्री के प्रथम दिन किये जाने वाला इच्छा पूर्ती उपाए दोस्तों नौरात्री के प्रथम दिन आप मासेल पुत्री की पिद्वत पूजा करें और उनके समक्च एक सुद्ध घी का दीपक जलाएं अब आप एक साबुत पान के पत्ते पर 27 फूलदार लॉंग रख लें इसके बाद आप एक सफेद आसन पर उत्तर दिशा की ओर मूख करके बैठ जाएं और अब आप ओम सेल पुत्रे नमा मंत्र का जाप 108 बार जपें जाप करने के बाद सारी लॉंग को कलावे में बाद कर माला का स्वरूप दे दें अब आप अपने मन की इच्छा को बोलते हुए इस लॉंग की माला को मासैल पुत्री को अपने दोनों हाथों से अरपन कर दें ऐसा करने से आपको हर कार में सफलता मिलेगी और अगर परिवारिक कले कलेस चल लही है तो वह भी खत्म होगी और मा के समक्च आपने जो भी मनोकामना रखी है मासैल पुत्री उसे सीगर ही पूरा करेंगी दोस्तों यदि आपके घर में बहुत जादा निगेटिव एनरजी रहती है तो आप मासैल पुत्री की पूजा करनी के बाद आप सुद्ध घी में एक कपूर का टुकड़ा डुबो कर और उसे जलाएं इसके बाद उसका धुआ आप अपने पूरे घर में दिखाएं लेकिन ध्यान रखें कि बातरूम या ट्वालेट में आप इस धुएं को ना दिखाएं दोस्तों इस उपाय को करने से आपके घर में पॉजिटिव एनरजी बनी रहेगी और आपके घर में सदयो सुक सान्ती और सम्रद्धी बनी रहेगी तो बोलो मा सेल पुत्री की जै तो दोस्तों ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट में जै मातादे जरूर लिखें और अगर आपका कोई सवाल है तो उसे कमेंट बॉक्स में अवज से पूछ लें और इस वीडियो को लाइक करें सेर करें और साथ इसाथ चैनल को सस्क्राइब करें धन्यवाद